बिहार स्कूल एजिकेशन बोर्ड बीए सीबी अब 12 वी के बाद अब 10 वी के नतीजे 6 अप्रिल को जारी करेगा बोर्ड ने इसकी सूचना जारी करते वे कहा कि बिहार बोर्ड के नतीजे 6 अप्रिल को 12 बज कर 30 बजे घोसित किये जाएंगे मैट्रिक वार्षिक परिक्षा 2019 का परिक्षफल भी सीमित द्वारा रिकॉर्ड 29 दिन में जारी किया जा रहा है मैट्रिक वार्षिक परिक्षा 2019 की उत्तर पुस्तिकाओं के मुल्यांकन का कारे दिन आंक 8 मार्च 2019 प्रारंब हुआ था वार्षिक मादेमिक परिक्षा 2019 का परिक्षा फल निम्नलिखित बेवसाइट पर देखा जा सकता है बेवसाइट हम आपके साथ सेर कर रहे हैं दसवी की परिक्षा थाइस परवरे को समाप्त हुई थी बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनन्द किषो ने कहा चीजों को अंतिम रूप दिया जा रहा है बार्वी का रिजल्ट बेहतर आने से दसवी का रिजल्ट भी बेहतर आने की उमीद बढ़ गई है बिहार बोर्ड की मैटरिक वार्षिक परिक्षा 2019 में 16,60,000 परिक्षा थी सामिल हुए थे इस बार बिहार बोर्ड ने रेजिस्ट्रेशन से लेकर बोर्ड फॉर्म भरने की प्रकिडिया ऑनलाइन पूरी कराई थी साथ ही परिक्षा केंद्रों पर नकल रोकने के लिए कई सक्त कदम भी उठाए गए थे बिहार स्कूल एजुकेशन बोर्ड इस सब्ता बिहार बोर्ड मैटरिक के नतीजे विजारी कर सकता है नतीजे बिहार बोर्ड की वेफसाइट बिहार बोर्ड ऑनलाइन.bihar.government.in पर चेक किये जा सकेंगे